नमस्कार दोस्तों, Hariyam Study में आपका स्वागत है। क्वेश्चन नंबर एक, छत्तीस व्यक्ति एक कार्य को अट्ठारह दिनों में करते हैं, उसी कार्य को सत्ताईस व्यक्ति कितने दिनों में करेंगे? चलिए इसको हल करते हैं। चूंकि छत्तीस व्यक्ति छत्तीस व्यक्ति एक कार्य यानी एक काम, कार्य मीन्स काम, एक कार्य को अठारह दिनों अठारह दिनों में करते हैं, इसलिए एक व्यक्ति, देखिए छत्तीस व्यक्ति एक कार्य यानी एक काम को अठारह दिनों में करते हैं, इसलिए एक व्यक्ति एक व्यक्ति उस कार्य उस कार्य को अठारह गुना छत्तीस दिनों में करेगा। ठीक है, एक व्यक्ति उस काम उस कार्य को अट्ठारह गुना छत्तीस दिनों में करेगा। देखिए इसको एक उदाहरण के द्वारा समझाने की कोशिश करते हैं। देखिए मान लीजिए दस व्यक्ति कोई काम को, कोई काम है, मान लीजिए एक काम है, ठीक है, मान लीजिए यहाँ गड्ढा खोदना है, एक काम है, तो इस काम को करने में चार दिन लगाता है, ठीक है, मान लीजिए इसको इस काम को करने में चार दिन लगाता है। तो देखिए पहला दिन इतना काम करेगा, दूसरा दिन इतना काम करेगा, और तीसरा दिन इतना काम करेगा, और चौथा दिन इतना काम। तो देखिए दस व्यक्ति एक दिन में काम कर रहा है, यानी दस आदमी इस काम को करेगा, फिर अगले दिन दस आदमी इस काम को, इस दस दिन दस आदमी इस काम को, फिर दस आदमी इस काम को। तो देखिए टोटल व्यक्ति कितना हो गया, चालीस। चालीस व्यक्ति इस कार्य को कितना दिन में, एक दिन में कर देगा। देखिए दस व्यक्ति चार दिन में करता है, तो देखिए दस बीस तीस चालीस, तो चालीस व्यक्ति अगर काम करेंगे तो इस काम को एक दिन में समाप्त कर देगा। तो एक व्यक्ति कितना दिन, देखिए चालीस व्यक्ति एक दिन में करता है, एक व्यक्ति चालीस दिन में करेगा, यानी एक व्यक्ति यानी चार गुना दस बराबर चालीस दिन, यानी एक व्यक्ति चालीस दिन में समाप्त करेगा। तो ठीक है, तो उसी तरह देखिए यह छत्तीस व्यक्ति एक कार्य को अट्ठारह दिन में करता है, या दस व्यक्ति एक कार्य को चार दिन में करता है। तो यहाँ अट्ठारह लिखें, देखिए, और छत्तीस से गुना कर दीजिए। जैसे यहाँ देखिए यहाँ चार दिन है तो चार लिखें और ये दस से इसको गुना किए तो दस चौक चालीस, तो यहाँ भी अट्ठारह गुना छत्तीस किए, चाहे इतना रहने देंगे या इतना, दोनों एक ही है। देखिए दस चौक चालीस, यहाँ भी चालीस, तो ठीक है। तो एक व्यक्ति का कार्य इतना दिनों में करेगा, इसलिए सत्ताईस व्यक्ति सत्ताईस व्यक्ति उस कार्य को, सत्ताईस व्यक्ति उस कार्य को देखिए अट्ठारह गुना छत्तीस बट्टा सत्ताईस, इसको काटेंगे तो तीन नम सत्ताईस, चार नम छत्तीस, तीन छः अट्ठारह, कट गया। अब चौबीस दिनों में पूरा करेंगे, पूरा करेंगे, यानी चौबीस दिनों में करेगा। सत्ताईस व्यक्ति उस कार्य को चौबीस दिन में पूरा करेगा। देखिए जैसे यहाँ दस व्यक्ति चार दिन में करता है, अगर यहाँ पांच व्यक्ति कर देंगे तो पांच व्यक्ति इस काम को कितना दिन में करेगा, तो चार गुना दस से बट्टा पाँच, तो पाँच दूनी दस, कट गया, तो चार दूनी कितना, आठ दिन में। देखिए दस व्यक्ति चार दिन में इस काम को समाप्त करता है तो पांच व्यक्ति उसका डबल करेगा, क्योंकि दस का ये आधा आदमी है, यहाँ दस व्यक्ति यहाँ पांच आदमी है, यहाँ दस आदमी यहाँ पांच आदमी, तो आठ दिन लगेगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन को हल करते हैं। क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। कहता है ए एक काम को बीस दिनों में करता है और बी उसी काम को तीस दिनों में करता है, तो दोनों मिलकर उस काम को कितने दिनों में करेंगे। देखिए ए एक काम को बीस दिन में करता है और बी उसी काम को तीस दिनों में करता है, ठीक है, तो दोनों मिलकर बोलता है कितनों दिन, कितना दिन में पूरा करेंगे इस काम। तो चलिए इसको हल करते हैं। चूंकि ए बीस दिनों में एक काम करता है, क्योंकि ए बीस दिनों में एक काम करता है, इसलिए ए एक दिन में एक दिन में कितना भाग करेगा। देखिए ए बीस दिन में एक काम करता है तो एक दिन में एक बट्टा बीस भाग काम करेगा। देखिए मान लीजिए ए कोई काम करता है, इसको मान लीजिए चार दिन में करता है, ठीक है, चार दिन में काम करता है, तो एक दिन में कितना भाग करेगा, यानी एक बट्टा चार भाग, फिर दूसरे दिन एक बट्टा चार भाग, तीसरे दिन एक बट्टा चार भाग, चौथे दिन एक बट्टा चार भाग। ये चार दिन में ये पूरा काम करता है। देखिए तो एक दिन में कितना करेगा, एक बट्टा चार भाग, सॉरी एक काम है, ये पूरा काम है, इसको पूरा काम बोलते हैं। देखिए पूरा ये एक काम है, ठीक है, इसको चार दिन में समाप्त करता है, एक दिन में एक बट्टा चार भाग काम करेगा। तो उसी तरह कोई काम है उसको बीस दिन में समाप्त करता है, कोई भी काम है इसको बीस दिन में इस तरह बीस दिन में समाप्त करता है, ठीक है, पूरा काम को, तो एक बट्टा बीस भाग यानी एक दिन में करेगा, ठीक है। फिर बी, बी तीस दिनों में, तीस दिनों में एक काम करता है, करता है, इसलिए बी एक दिन में, बी एक दिन में एक बट्टा तीस भाग करेगा। देखिए एक दिन में, देखिए चार दिन में कोई काम समाप्त करता है तो एक दिन में कितना करता है, एक बट्टा चार भाग। कोई काम अगर बीस दिन में समाप्त करता है तो एक दिन में एक बट्टा बीस भाग होता है। तो अगर कोई काम तीस दिन में समाप्त करता है, पूरा काम तीस दिन में, तो एक दिन में एक बट्टा तीस भाग काम होगा, तो एक बट्टा तीस भाग काम करेगा। अब देखिए यानी ए का एक दिन का काम एक बट्टा बीस भाग और बी का एक दिन का काम एक बट्टा तीस भाग। अब ए प्लस बी यानी दोनों साथ, क्वेश्चन क्या कर रहा है, दोनों मिलकर उस काम को कितना दिन में करेगा। तो देखिए ए प्लस बी, का एक दिन का काम, ए प्लस बी का एक दिन का काम क्या होगा, यानी एक बट्टा बीस प्लस एक बट्टा तीस, इसको जोड़ेंगे, इसका लॉस लेंगे कितना होगा, बीस और साठ का, सॉरी बीस और तीस का साठ, तो बीस दूनी बीस तिया साठ, तो ये हो जाएगा तीन और यहाँ दो, कितना हो गया पाँच बट्टा साठ, पाँच बट्टा साठ, इसको काटेंगे तो बारह पंचे साठ, यानी एक बट्टा बारह, यानी ए और बी एक दिन में एक बट्टा बारह भाग काम करता है। ठीक है, देखिए ए और बी एक दिन का काम, ए और बी का एक दिन का काम एक बट्टा बारह भाग हो गया, तो पूरा काम यानी एक काम को करने में कितना दिन लगाएगा, तो देखिए जैसे इस काम को चार दिन में करता है, देखिए अगर एक बट्टा चार आया एक दिन में, तो एक बट्टा चार एक दिन में, दूसरा दिन एक बट्टा चार, तीसरा दिन एक बट्टा चार, चौथा दिन एक बट्टा चार, इसको जोड़ेंगे तो कितना होगा बट्टा चार। देखिए इसको जोड़ेंगे तो चार बट्टा चार, इसको काटेंगे तो एक, पूरा एक काम। तो एक बट्टा चार एक दिन में करता है, तो पूरा काम करने में कितना दिन लगेगा, यानी चार दिन। ठीक है, तो एक बट्टा चार को इसको पलट देंगे तो कर देंगे चार बट्टा एक, यानी चार दिन लगेगा। ठीक है, तो बस इसको पलट देंगे। अब देखिए यहाँ जैसे एक बट्टा बीस है प्लस एक बट्टा तीस, इसका लॉस हो लेंगे तो कितना होगा साठ। तो देखिए बीस कम साठ तीन बार में, तो एक गुना तीन और तीस दूनी साठ, तो एक गुना दो, तो तीन प्लस दो बट्टा साठ कितना होगा पाँच बट्टा साठ। इसको काटें बारह पंचे साठ, यानी एक बट्टा बारह आ गया, यानी एक बट्टा बारह भाग काम करता है एक दिन में। मान लीजिए पूरा काम है, इसको बारह हिस्सा करेंगे, बारह हिस्सा में से एक, एक बट्टा बारह यानी एक हिस्सा एक दिन में होता है, तो बारह दिन में पूरा हिस्सा हो जाएगा, यानी पूरा काम। जैसे इसमें एक बट्टा चार एक दिन में करता है तो चार दिन में ही पूरा काम को करेगा, उसी तरह एक बट्टा बारह है तो बारह दिन में करेगा। ठीक है, तो यहाँ लिखेंगे अतः ए प्लस बी उस काम को बारह दिनों में पूरा करेंगे, ठीक है। ए प्लस बी उस काम को बारह दिनों में पूरा करेंगे, यानी दोनों मिलकर उस काम को कितना दिन में पूरा करेगा, बारह दिन में। देखिए ए प्लस बी का एक दिन का काम क्या आ गया, एक बट्टा बारह भाग, तो बारह दिन में होगा, यानी इसको पलट देंगे, बारह ऊपर एक नीचे। देखिए एक बट्टा बारह एक दिन में, तो बारह दिन में क्या होगा, इसको पलट देंगे बारह बट्टा एक, यानी हो जाएगा बारह दिन, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, ए एक काम को आठ दिनों में और बी उसी काम को बारह दिनों में करता है। ए और बी दोनों साथ साथ मिलकर उस काम को कितने दिनों में पूरा करेंगे, यानी दोनों एक साथ मिलकर कितना दिनों में करेंगे। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरह इसको भी हल करते हैं। ए आठ दिनों में दिनों में एक काम करता है, एक काम करता है, इसलिए ए एक दिन में एक बट्टा आठ भाग काम करेगा करेगा, ठीक है। आठ दिन में पूरा काम एक काम करता है तो एक एक दिन में एक बट्टा आठ भाग करेगा। फिर चूंकि बी बारह दिनों में एक काम करता है करता है, इसलिए बी एक दिन में एक बट्टा बारह भाग काम करेगा, ठीक है। अब ए प्लस बी दोनों मिल के, यानी ए प्लस बी का एक दिन का काम, एक दिन का काम, देखिए ए का एक दिन का काम क्या है, एक बट्टा आठ, और बी का एक दिन का काम क्या, एक बट्टा बारह। चलिए इसको हल करते हैं। देखिए एक बट्टा आठ और एक बट्टा बारह, इसका एलसीएम लेंगे लॉस होगा चौबीस, आठ और बारह का, तो आठ तीन चौबीस, एक गुना तीन और बारह दूनी चौबीस, एक गुना दो, तीन प्लस दो बट्टा चौबीस, यानी पाँच बट्टा चौबीस, पाँच बट्टा चौबीस भाग कम होगा एक दिन में। देखिए तीन प्लस दो बट्टा चौबीस यानी पाँच बट्टा चौबीस भाग, यानी ए प्लस बी का एक दिन का काम पाँच बट्टा चौबीस भाग, ठीक है, पाँच बट्टा चौबीस भाग एक दिन में करता है। अतः ए प्लस बी का अतः ए प्लस बी उस काम को उस काम को देखिए पाँच बटा चौबीस है, उसमें एक बटा बारह था तो पलट के बारह के इसमें पलट देंगे तो चौबीस ऊपर नीचे पाँच, इतना इसको भाग दे देंगे कितना हो जाएगा, चौबीस बटा पाँच, यानी पाँच से चौबीस को भाग देंगे, पाँच चौका बीस, चार, यानी चार पूर्णांक चार बटा पाँच आ जाएगा, ठीक है, चार पूर्णांक चार बटा पाँच इतना दिनों में पूरा करेंगे। ठीक है, वीडियो अंत करते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें। धन्यवाद।